नमस्कार, मैं हूं प्रीति सिंह। सबके राम, राष्ट्रीय स्वाभिमान के प्रतीक भगवान राम। पांच सदियों के इंतजार को खत्म करके रामलला अब अपनी जन्मस्थली अयोध्या में विराजमान है। संस्कृति और स्वाभिमान के प्रतीक राम, गौरवशाली भारत का आधार है राम। राम सिर्फ एक शब्द नहीं, भारत राष्ट्र का स्वाभिमान है राम। भारत के लिए गौरव, आस्था और संस्कृति के प्रतीक हैं राम। राम जीवन दर्शन के प्रतीक हैं तो राम राष्ट्र का अस्तित्व और अस्मिता भी है। रोम रोम में बसे हैं राम। मर्यादा के मानदंडों पर चलने वाले राम मर्यादा स्थापित करके पुरुषोत्तम बने। भगवान राम भारत की साझी सांस्कृतिक विरासत के केंद्र हैं। अयोध्या के इतिहास में सामाजिक समरसता के सूत्र छिपे हैं जो दुनिया भर के लोगों को इस नगरी से जोड़ते हैं, प्रेरणा देते हैं। राम का राज्य आदर्श राज व्यवस्था का मंत्र देता है। ध्वंस के विरुद्ध सृजन की शक्ति का संदेश यहां से निकलता है। अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन एक ऐतिहासिक मील का पत्थर है। आज के खास दिन पर देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
भय प्रकट कृपाला, अवध में राम लौट आए हैं। अरबों अरब लोगों के जन जन के चितेरे राम अपने घर लौटे, अपनी जन्मभूमि पर विराजे हैं। अयोध्या के श्री राम जन्मभूमि मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा विश्व की अद्भुत और अद्वितीय घटना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों अभिजीत मुहूर्त में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई। इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्यारह दिनों का उपवास किया। इस कालखंड में श्री राम मंदिर से गर्भगृह में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संघ चालक मोहन राव भागवत, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत कई पुरोहित उपस्थित थे। अयोध्या से उठने वाले मंत्रोच्चार गीतों के साथ साथ राम राम की गूंज दिगंत फैल गई। सेना के हेलीकॉप्टर ने पुष्प वर्षा की। गर्भगृह में चौरासी सेकेंड का प्राण प्रतिष्ठा का मुहूर्त था, जिसे समय पर संपन्न किया गया। इसके बाद प्रधानमंत्री समेत सभी लोगों ने गर्भगृह में रामलला की पूजा अर्चना की। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा, इस अवसर को विश्व की सबसे प्रमुख घटना माना जा सकता है, क्योंकि संभवतः पहली बार इतनी बड़ी रचनात्मक घटना हुई है।
इसलिए देश के कोने कोने से लोग अयोध्या पहुंचे। पूरे संसार की आंखें अयोध्या पर टिक गई। पिछले पांच सौ वर्षों तक लोगों ने इस पल की प्रतीक्षा की और अंततः ये पल फलीभूत हो गया। रामलला अपने स्थान पर विराजमान हो गए।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज के पल को अपने जीवन में आने वाला सबसे सुखद और सौभाग्यशाली पल बताया। गर्भगृह से बाहर आने के बाद प्रधानमंत्री ने अपनी भावनाओं को कुछ इस अंदाज में बयां किया।
सियावर रामचंद्र की जय, सियावर रामचंद्र की जय। श्रद्धेय मंच, सभी संत एवं ऋषिगण, यहाँ उपस्थित और विश्व के कोने कोने में हम सबसे साथ जुड़े हुए सभी राम भक्त, आप सबको प्रणाम, आप सबको राम राम। आज हमारे राम आ गए हैं। सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आ गए हैं। सदियों का अभूतपूर्व धैर्य, अनगिनत बलिदान, त्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए हैं। इस शुभ घड़ी की आप सभी को, समस्त देशवासियों को बहुत बहुत बधाई। मैं अभी गर्भगृह में ईश्वरीय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। कितना कुछ कहने को है, लेकिन कंठ अवरुद्ध है। मेरा शरीर अभी भी स्पंदित है, चित्त अभी भी उस पल में लीन है। हमारे रामलला अब टेंट में नहीं रहेंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज की तारीख को इतिहास का सृजन करने वाली तारीख करार दिया। उन्होंने कहा कि आज से सदियां बीत जाने के बाद भी आज का दिन हमेशा हमेशा सबके जहन में रहेगा। गुलामी की मानसिकता को तोड़कर उठ खड़ा हुआ राष्ट्र, अतीत के हर दंश से हौसला लेता हुआ राष्ट्र ऐसा ही नव इतिहास का सृजन करता है। आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारीख की, आज के इस पल की चर्चा करेंगे।
मेरा पक्का विश्वास है, अपार श्रद्धा है कि जो घटित हुआ है इसकी अनुभूति देश के, विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी। ये क्षण अलौकिक है, ये पल पवित्रतम है, ये माहौल, ये वातावरण, ये ऊर्जा, ये घड़ी प्रभु श्री राम का हम सब पर आशीर्वाद है। बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस का ये सूरज एक अद्भुत आभा लेकर आया है। बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं, ये एक नए काल चक्र का उद्गम है।
प्रधानमंत्री ने अयोध्या धाम में श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का अलौकिक क्षण हर किसी को भाव विभोर करने वाला करार दिया। उन्होंने कहा कि इस दिव्य कार्यक्रम का हिस्सा बनना उनका परम सौभाग्य है।
राम मंदिर के भूमि पूजन के बाद से प्रतिदिन पूरे देश में उमंग और उत्साह बढ़ता ही जा रहा था। निर्माण कार्य देख देशवासियों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था। आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है। आज हमें श्री राम का मंदिर मिला है। गुलामी की मानसिकता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट्र, अतीत के हर दंश से हौसला लेता हुआ राष्ट्र ऐसे ही नव इतिहास का सृजन करता है।
आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारीख की, आज के इस पल की चर्चा करेंगे।
प्रधानमंत्री ने कहा कि श्री राम का मंदिर न्यायबद्ध तरीके से बना है। साथ ही उन्होंने कहा कि आज का दिन पूरे देश में एक अलग माहौल लेकर आया है।
मुझे विश्वास है प्रभु राम आज हमें अवश्य क्षमा करेंगे। मेरे प्यारे देशवासियों, त्रेता में राम आगमन पर पूज्य संत तुलसीदास जी ने लिखा है, प्रभु बिलोकी हर्षे पुरबासी, जनित वियोग विपत्ति समनासी। अर्थात प्रभु का आगमन देखकर ही सब अयोध्यावासी, समग्र देशवासी हर्ष से भर गए। लंबे योग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया। उस कालखंड में तो वो वियोग केवल चौदह वर्षों का था, तब भी इतना असह्य था। इस युग में तो अयोध्या और देशवासियों ने सैकड़ों वर्षों का वियोग सहा है। हमारी कई कई पीढ़ियों ने वियोग सहा है। भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रति में भगवान राम विराजमान है। संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दशकों तक प्रभु श्री राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली। मैं आभार व्यक्त करूंगा भारत की न्यायपालिका का, जिसने न्याय की लाज रख ली।
अयोध्या धाम में श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पूरा भारतवर्ष राममय और भावुक है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज का दिन एक युग को दिशा देने का काम करेगा।
न्याय के पर्याय प्रभु राम का मंदिर भी न्यायबद्ध तरीके से ही बना। साथियों, आज गांव-गांव में एक साथ कीर्तन संकीर्तन हो रहे हैं। आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं, स्वच्छता अभियान चलाए जा रहे हैं। पूरा देश आज दीपावली मना रहा है। आज शाम घर घर राम ज्योति प्रज्वलित करने की तैयारी है। कल मैं श्री राम के आशीर्वाद से धनुषकोडी में राम सेतु के आरंभ बिंदु अरिचल मुनाई पर था। जिस घड़ी प्रभु राम समुद्र पार करने निकले थे, वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था। उस भावमय पल को महसूस करने का मेरा ये विनम्र प्रयास था। वहां पर मैंने पुष्प वंदना की। वहां मेरे भीतर एक विश्वास जगा कि जैसे उस समय काल चक्र बदला था, उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुभ दिशा में बढ़ेगा। अपने ग्यारह दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरान मैंने उन स्थानों का चरण स्पर्श करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पड़े थे, चाहे वो नासिक का पंचवटी धाम हो, केरला का पवित्र त्रिपायर मंदिर हो, आंध्र प्रदेश में लेपाक्षी हो, श्रीरंगम में रंगनाथ स्वामी मंदिर हो, रामेश्वरम में श्री रामनाथ स्वामी मंदिर हो, या फिर धनुषकोडी। मेरा सौभाग्य है कि इसी पुनीत पवित्र भाव के साथ मुझे सागर से सरयू तक की यात्रा का अवसर मिला।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भव्य राम मंदिर भारत के उत्कर्ष का, भारत के उदय का साक्षी बनेगा।
प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कण कण से जुड़े हुए हैं। राम भारतवासियों के अंतर मन में विराजे हुए हैं। हम भारत में कहीं भी किसी की अंतरात्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूति होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा। इससे उत्कृष्ट, इससे अधिक देश को समायोजित करने वाला सूत्र और क्या हो सकता है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि काल चक्र बदल रहा है। ये सुखद संयोग है कि हमारी पीढ़ी को एक कालजयी पथ के शिल्पकार के रूप में चुना गया है। उन्होंने कहा कि हजार वर्ष बाद की पीढ़ी राष्ट्र निर्माण के हमारे आज के कार्यों को याद करेगी।
राम को परिभाषित करते हुए ऋषियों ने कहा है, रमन्ते यस्मिन इति रामः, अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है। राम लोक की स्मृतियों में, पर्वत से लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाये हुए हैं। हर युग में लोगों ने राम को जिया है। हर युग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवाह की तरह निरंतर बहता रहता है। प्राचीन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं। राम कथा असीम है और रामायण भी अनंत है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें आज से, इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नींव रखनी है।
राम के आदर्श, राम के मूल्य, राम की शिक्षाएं सब जगह एक समान है। प्रिय देशवासियों, आज इस ऐतिहासिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कार्य और समर्पण की वजह से आज हम ये शुभ दिन देख रहे हैं। राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकाष्ठा करके दिखाई है। उन अनगिनत राम भक्तों के उन अनगिनत कार सेवकों के और उन अनगिनत संत महात्माओं के हम सब ऋणी हैं। साथियों, आज का ये अवसर उत्सवता का क्षण तो है ही, लेकिन इसके साथ ही यह क्षण भारतीय समाज की परिपक्वता के बोध का भी क्षण है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि रामलला के मंदिर का निर्माण भारतीय समाज के शांति, धैर्य, आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है।
दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ट्र अपने ही इतिहास में उलझ जाते हैं। ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलझी हुई गांठों को खोलने का प्रयास किया, उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई, बल्कि कई बार तो पहले से ज्यादा मुश्किल परिस्थितियां बन गई। लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांठ को जिस गंभीरता और भावुकता के साथ खोला है, वो ये बताती है कि हमारा भविष्य हमारे अतीत से बहुत सुंदर होने जा रहा है।
प्रधानमंत्री ने अनगिनत बलिदान, त्याग और तपस्या को भी याद किया और उन्होंने कहा कि सदियों के अभूतपूर्व धैर्य, अनगिनत बलिदान, त्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए हैं।
प्रत्येक भारतीय में जन्मा यही विश्वास समर्थ, सक्षम, भव्य भारत का आधार बनेगा। और यही तो है देश, देव से देश और राम से राष्ट्र की चेतना का विस्तार। हम सब जानते हैं कि निषाद राज की मित्रता सभी बंधनों से परे है। निषाद राज का राम के प्रति सम्मोहन, प्रभु राम का निषाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है। सब अपने हैं, सभी समान है। प्रत्येक भारतीय में अपनत्व की, बंधुत्व की ये भावना समर्थ, सक्षम, भव्य, दिव्य भारत का आधार बनेगी। और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट्र की चेतना का विस्तार। साथियों, आज देश में निराशापति रावण प्रकांड ज्ञानी थे, भर भी स्थान नहीं, शक्ति के ध्यानी थे, लेकिन जटायु जटायु जी की मूल्य निष्ठा देखिए, वे महाबली रावण से भिड़ गए।
लंका के लिए रत्ती अपार है।
उन्हें भी पता था कि वो रावण को परास्त नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी उन्होंने रावण को चुनौती दी। कर्तव्य की यही पराकाष्ठा समर्थ, सक्षम, भव्य दिव्य भारत का आधार है। और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट्र की चेतना का विस्तार। आइए हम संकल्प लें कि राष्ट्र निर्माण के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे। राम काज से राष्ट्र काज, समय का पल पल, शरीर का कण कण राम समर्पण को राष्ट्र समर्पण के ध्येय से जोड़ देंगे। प्रभु श्री राम की हमारी पूजा विशेष होनी चाहिए। ये पूजा स्व से ऊपर उठ करके समष्टि के लिए होनी चाहिए। ये पूजा अहम से उठकर वयम के लिए होनी चाहिए। प्रभु को जो भोग चढ़ेगा वो विकसित भारत के लिए हमारे परिश्रम की पराकाष्ठा का प्रसाद भी होगा। हमें नित्य पराक्रम, पुरुषार्थ, समर्पण का प्रसाद प्रभु राम को चढ़ाना होगा। इनसे नित्य प्रभु राम की पूजा करनी होगी, तब हम भारत को वैभवशाली और विकसित बना पाएंगे। मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा, आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रेरणा है। आप भारत की उस पीढ़ी का प्रतिनिधित्व करते हैं जो चांद पर तिरंगा लहरा रही है। वो पंद्रह लाख किलोमीटर की यात्रा करके सूर्य के पास जाकर मिशन आदित्य को सफल बना रही है। जो आसमान में तेजस और सागर में विक्रांत का परचम लहरा रही है। अपनी विरासत पर गर्व कर, विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है। परंपरा की पवित्रता और आधुनिकता की अनंतता दोनों ही पथ पर चलते हुए भारत समृद्धि के लक्ष्य तक पहुंचेगा। आने वाला समय अब सफलता का है, आने वाला समय अब सिद्धि का है। ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भारत के उत्कर्ष का, भारत के उदय का। ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भव्य भारत के अभ्युदय का, विकसित भारत का। ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष्य सत्य प्रमाणित हो, अगर लक्ष्य सामूहिकता और संगठित शक्ति से जन्मा हो, तब उस लक्ष्य को प्राप्त करना असंभव नहीं है। ये भारत का समय है और भारत अब आगे बढ़ने वाला है। शताब्दियों की प्रतीक्षा के बाद हम यहां पहुंचे हैं। हम सब ने इस युग का, इस कालखंड का इंतजार किया है। अब हम रुकेंगे नहीं, हम विकास की ऊंचाई पर जाकर ही रहेंगे।
इस मौके पर आर एस एस प्रमुख मोहन भागवत ने कहा कि आज पाँच सौ वर्षों के बाद रामलला यहां लौटे हैं और जिनके प्रयासों से हम आज का ये स्वर्ण दिन देख रहे हैं, उन्हें हम कोटि कोटि नमन करते हैं। इस युग में रामलला के यहां वापस आने का इतिहास जो कोई भी श्रवण करेगा उसके सारे दुख दर्द मिट जाएंगे। इतना इस इतिहास में सामर्थ्य है।
और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा, इसका प्रतीक आज का कार्यक्रम बन गया है। ऐसे समय में आपके उत्साह का, आपके आनंद का वर्णन कोई नहीं कर सकता। हम यहां पर अनुभव कर रहे, पूर्ण देश में यही वातावरण है। छोटे छोटे मंदिर के सामने दूरदर्शन पर इस कार्यक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोड़ों बंधु, वहां पहुंच न पाए ऐसे घर घर के हमारे नागरिक सज्जन, माता भगिनी, सब भाव विभोर है, सब में आनंद है, सब में उत्साह है।
इस मौके पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोगों को प्रभु रामलला के भव्य, दिव्य और नव्य धाम में विराजने पर कोटि कोटि बधाई दी। उन्होंने कहा कि मन भावुक है। आज इस ऐतिहासिक अवसर पर भारत का हर नगर, हर ग्राम अयोध्या धाम है। हर मन में राम नाम है। हर आंख हर्ष और संतोष के आंसुओं से भीगी है। हर जुबान राम नाम जप रही है। रोम रोम में राम बसे हैं। ऐसा लगता है कि हम त्रेता युग में आ गए हैं।
श्री राम जन्मभूमि महायज्ञ न केवल सनातन आस्था और विश्वास की परीक्षा का काल रहा, बल्कि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट्र की सामूहिक चेतना जागरण के ध्येय में भी सफल सिद्ध हुआ है। सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर प्रतीक्षित नवविवाह को देख अयोध्या समेत पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है। भाग्यवान है हमारी पीढ़ी जो इस राम काज के साक्षी बन रहे हैं। मैं रामलला का विराजना राम राज्य की स्थापना की उद्घोषणा भी है। राम राज्य बैठे त्रिलोका, हर्षित भये गए सब शोका। राम राज्य भेदभाव रहित समृद्ध समाज का द्योतक है और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी की नीतियों, विचारों और योजनाओं का आधार है।
और अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर पूरे देश में आज दिवाली मनाई जा रही है। दिल्ली में उपराष्ट्रपति निवास पर दीपोत्सव मनाया जा रहा है, जहां उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और उनकी पत्नी ने दीप प्रज्वलित किया। तो ये तस्वीरें आप उपराष्ट्रपति भवन की देख रहे हैं। दिल्ली में स्थित उपराष्ट्रपति के निवास पर दीपोत्सव मनाया जा रहा है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और उनकी पत्नी ने उपराष्ट्रपति निवास पर दीप प्रज्वलित किए और दीपोत्सव, दीपों की रोशनी से उपराष्ट्रपति निवास जगमगा गया। दूसरी तरफ दिल्ली में प्रधानमंत्री आवास पर आज दीपावली जैसा उत्सव देखने को मिल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज दीप प्रज्वलित करके प्रधानमंत्री आवास पर दीपावली जैसा उत्सव यहां भी देखने को मिल रहा है। दिल्ली में प्रधानमंत्री आवास पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दीप जलाए। प्राण प्रतिष्ठा के पावन मौके पर देश भर के मंदिरों में पूजा पाठ किया जा रहा है। कनॉट प्लेस के प्रसिद्ध प्राचीन हनुमान मंदिर में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। मंदिर के पुजारी ब्रजेश मिश्रा से बात की हमारे संवाददाता पवन शर्मा ने।
अयोध्या।